<clears throat> नेक्स्ट अपन लोग आज देखने वाले हैं आपकी क्लिनिकल प्रैक्टिस को इम्प्रूव करने के लिए, या जो अभी first year, second year, third year के स्टूडेंट्स हैं, कई बार उनको homeopathy को लेके कॉन्फिडेंस नहीं होता है, उनको लगता है कि homeopathy में स्कोप नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूं, homeopathy में बहुत स्कोप है, बस आपके नॉलेज को अपने अप, अप लेवल पे रखना है और क्लिनिकल प्रैक्टिस करनी है, टाइम देना है और रिजल्ट आएगा। ठीक, तो उसी को देखते हुए बहुत सारे बच्चे क्वेश्चन करते हैं कि सर homeopathy का स्कोप फ्यूचर में नहीं है, नहीं है, हम क्या करेंगे, <clears throat> कैसे होगा, लेकिन स्कोप है, सिर्फ आप पढ़ें। तो उसको देखते हुए मैं अपने क्लिनिक में लगातार बहुत पेशेंट देख रहा हूँ, तो एक या दो केसेस हैं जो मैं हमेशा आपको या वीक में एक बार या दो बार आपको डिस्कस किया करूँगा। ठीक, तो उससे आप मोटिवेट होंगे कि वाकई homeopathy इतने बड़े-बड़े काम कर सकती है। homeopathy में आप बेस्ट से बेस्ट ट्रीटमेंट दे सकते हैं और एक क्वालिटी के पेशेंट देख सकते हैं, एक क्वालिटी के पेशेंट देख सकते हैं। homeopathy में एक क्वालिटी का पेशेंट आता है जो अच्छा आप फीस भी पे, मतलब फीस देता भी है और आ, उसको अंडरस्टैंड भी होता है कि homeopathy कैसे वर्क करती है। ठीक है, और हर तरीके के पेशेंट पे वर्क करती है, सिर्फ आपको अकॉर्डिंग टू कंडीशन यूज़ करना है। बहुत सारे लोग क्लिनिक डिफरेंट टाइप्स में प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन आपको एक बन के नहीं रहना है कि हमें इसी में प्रैक्टिस करनी है। अकॉर्डिंग टू कंडीशन जो पेशेंट की डिमांड है, जो पेशेंट उसको जिस लेवल पे लेना चाहता है उस लेवल पे आप काम करें। एल एम पोटेंसी पे काम कर लें तो, या फिर सिंगल डोज पे काम करना है सिंगल डोज पे काम करें, मदर टिंचर पे, पेटेंट पे, जो भी है, लेकिन अकॉर्डिंग टू पेशेंट की कंडीशन पे आपको काम करना है, क्या इकोनॉमिक है उस, उस लेवल पे वर्क करना है। ठीक है, वाकई पेशेंट सिंगल डोज ले पाएगा नहीं ले पाएगा तो आपको मेडिसिन देनी है, नहीं ले पाएगा तो फिर आपको दूसरे फॉर्म में देनी है, ताकि पेशेंट को मेडिसिन दें और हम रिजल्ट लें। ठीक, तो ये हमें करनी है। इसके अलावा जो हमारा जो केस है एक्चुअल में आज का, वो ये केस है कि हाइपोथायरॉयडिज्म। ये फीमेल मेरे पास अभी आ, आज जो 19 तारीख है, आप मान लीजिए 20 तारीख है आज, तो आज से करीब करीब ये 15-20 दिन पहले पेशेंट मेरे पास आई थी। ये फीमेल पेशेंट है, एज करीब करीब 40 इनकी एज है, 40 साल की एज है, और ये पेशेंट मेरे पास आई हुई थी। और इनका जो थायराइड था, उन्होंने मुझे थायराइड दिखाया, उनका जो टी एस एस लेवल था वो मोर देन 150, आपको ये स्क्रीन में दिख रहा होगा आपको रिपोर्ट कि भाई 150 इनका टी एस एच आ रहा था। ठीक, ये इनका टी एस एच आ रहा था। और ये जो पेशेंट थी ये मेरे पास आई और homeopathy treatment लेना चाहती थी। वैसे तो उनको मैंने पहले गाइड किया कि भाई मोर देन 150 है तो जो homeopathy अब वन मोर देन 150 नॉर्मल करीब करीब होता है, यदि आप मान लें तो 5.5 होना चाहिए, इतना डिफरेंस आ रहा था।
तो ये एक प्रकार की आप मान लीजिए इमरजेंसी कंडीशन है। यदि आपका पास इतना नॉलेज है कि आप इसे 150 से 1.5 ले आएँ 15 डेज 1 मंथ, तो आप केस ले सकते हैं। लेकिन इतना आपके पास नॉलेज नहीं है तो इस केस को तो लेना नहीं चाहिए, फिर आपको इसको रेफ़र कर देना चाहिए, ठीक। लेकिन क्या है, मैंने इन पेशेंट को भी समझाया कि भाई वन मतलब 150 बहुत अधिक इनका टी एस एच लेवल बढ़ के आ रहा था। तो क्या होता है कि जब आपकी बॉडी में बॉडी में टी एस एच लेवल बढ़ के आ रहा है तो कहीं ना कहीं आपकी जो थायराइड ग्लैंड है वो प्रॉपर काम नहीं कर रही है, और थायराइड ग्लैंड प्रॉपर काम नहीं कर रही है इसका मतलब उनकी बॉडी में टी थ्री और टी फोर का जो फॉर्मेशन है, एक्चुअली में जो टी एस एच हार्मोन होता है ये आता है थायराइड ग्लैंड में, और थायराइड ग्लैंड पे वर्क करता है, थायराइड ग्लैंड से काम करवाता है और टी थ्री टी फोर को फॉर्म करवाता है। लेकिन उनकी बॉडी में ऐसी कुछ कंडीशन हो गई कि जो थायराइड ग्लैंड है उस टी एस एच को ले ही नहीं पा रही है, टी एस एच को यूज़ नहीं कर रही है। अब जब टी एस एच को यूज़ नहीं करेगी तो ब्लड में टी एस एच का लेवल बढ़ने लगेगा, और जो आपको इस रिपोर्ट के रूप में आ रहा है, इनका मतलब है कि इनकी जो ग्लैंड है बिल्कुल काम नहीं कर रही है। एक प्रकार से हम बोलेंगे ग्लैंड जो है वो टी एस एच को यूज़ ही नहीं कर पा रही है। टी सी टी एस एच को यूज़ करती रहेगी तो टी थ्री टी फोर बनते रहेगा और आपकी थायराइड ग्लैंड प्रॉपर काम करती रहेगी, इसका मतलब टी एस एच, टी एस एच का यूज़ हो रहा है। लेकिन इनकी ग्लैंड प्रॉपर काम नहीं कर रही है। हो सकता है कि जो रिसेप्टर्स होते हैं टी एस एच के वो ब्लॉक हो गए हों, या हो सकता है कि जो रिसेप्टर की जो बाइंडिंग कैपेसिटी वो ख़राब हो गई हो, या फिर जो थायराइड ग्लैंड का जो रिस्पॉन्स है या रिसेप्टर का रिस्पॉन्स टू टी एस एच वो डिस्टर्ब हो गया हो, जिस कारण से टी एस एच को ये यूज़ नहीं कर पा रही हैं, बाइंड नहीं कर पा रही हैं और यूज़ नहीं कर पा रही हैं, ठीक है, जिस कारण से टी एस एच का लेवल उनकी बॉडी में बढ़ के आया है। फिर उनको मैं समझाया कि भाई पेशेंट आपको तो मुझे लगता है कि इमरजेंसी कंडीशन है, अभी आपको एलोपैथी जाना चाहिए। लेकिन वो मेरी पुरानी पेशेंट थी, उनको इतना बिलीव था। तो फिर मैंने उनको बोला कि भाई अभी अपन क्या करते हैं, एक महीने प्रॉपर ट्रीटमेंट लेते हैं और इसमें यदि थोड़ा बदलाव भी आएगा तो फिर अपन कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि पेशेंट को आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, क्योंकि पेशेंट आपके पास आया ऐसा नहीं कि मैं दवा दूंगा तभी ठीक होगा, बिल्कुल नहीं। आप उसको एक्सप्लेन करिए, बताइए जहां हमारा लिमिटेशन है वहां पर आप रुकिए, और जहां लिमिटेशन लग रहा है कि भाई अभी हमें यहाँ नहीं कर पाएंगे तो उसको आपको रेफ़र कर देना चाहिए नेक्स्ट डॉक्टर के लिए, या जो जो एंडोक्राइनोलॉजिस्ट होते हैं उनके लिए रेफ़र कर देना चाहिए। तो पेशेंट ने बिलीव किया और पंद्रह दिन की मेडिसिन उनको दी, क्योंकि इससे पहले भी थायराइड के मैंने बहुत सारे केसेस ठीक किए हैं, रिकॉर्ड केसेस है मेरे पास। तो हाइपोथायरॉयडिज्म में ये होता है, सिम्टम पूरे वही लेके आए थे, वीकनेस, डलनेस, ड्राउजीनेस, सुस्तीपना, वेट गेन हो रहा है, काम करने मन नहीं लगना, ठीक है ना, बॉडी में स्वेलिंग उनको मिल रही थी, बहुत सीवियर सिम्टम थे। आप पेशेंट को देख के लगेगा कि बहुत सीवियरिटी है, इसलिए उनको मैंने बोला कि भाई आप चले जाइए। लेकिन उन्होंने बोला कि सर आप दवा दीजिए, पंद्रह दिन की दवा मैंने उनको ये प्रिस्क्राइब की, ठीक।
क्योंकि उनके बोलने पे अपन ने ये किया और उसके बाद उनको फिर पंद्रह दिन बाद फिर टेस्ट कराया। मैंने कहा पंद्रह दिन की दवा अपन देते हैं, यदि रिजल्ट आता है तो अपन आगे कंटिन्यू करेंगे। तो फिर उनका टी एस एच दिया, सॉरी टी एस एच उनका जो आया उसके बाद सिक्सटी आया, मोर देन सिक्सटी, मतलब डेढ़ सौ से साठ अभी आ गया। और साथ में आप देखें उनके जो सिम्टम्स थे, जो डलनेस ड्राउजीनेस, वो जो एक बहुत अप लेवल की थी वो धीरे धीरे कम हो गई। उनको लग रहा था कि अब मैं काम कर पा रही हूँ, अपना घर का वर्क, पहले तो कुछ भी नहीं, वो लग रहा था बिस्तर में सोए रहूँगी, काम कर पा रही हूँ। हो सकता है कि अचानक से स्ट्रेस लेवल आया हो तो ये प्रॉब्लम आ गई हो, ठीक है। तो पंद्रह दिन में इतना कम हुआ है। अभी अगेन अपन ने पंद्रह दिन की मेडिसिन उनको दिया हुआ है, फिर अगेन अपन टी एस एच कराएंगे यहाँ पर, और टी एस एच कराकर जो भी लेवल होगा मैं आपको फिर डिस्कस करूँगा, ठीक। तो ये केस में आप देखते हैं कितना मिरेकल रिजल्ट आया, वन फिफ्टी से मोर देन वन फिफ्टी से मोर देन सिक्सटी, मतलब सिक्सटी करीब टी एस एच आ गया है। और जो सिम्टम्स भी हैं वो भी धीरे धीरे कैसे हो रहे हैं, नॉर्मल की ओर जा रहे हैं, ठीक। प्रॉपर case taking आपको करनी है, प्रॉपर सिम्टम्स लेनी है, प्रॉपर डायग्नोसिस बनानी है। आपके दिमाग में ये तभी होगा जब आप प्रॉपरली इसका जो पैथोलॉजी आपको आएगी, तभी आप इस बारे में सोच पाएंगे। और साथ में आप उनको ऐसी डाइट प्लान करें, आप उनको साथ में ऐसी डाइट प्लान करें, क्योंकि जो थायराइड की ग्लैंड होती है इसके फंक्शन के लिए होते हैं टी एस एच, टी एस एच होता है, और टी एस एच पर डिपेंडेंट होता है एक एंजाइम, ठीक है, एक एंजाइम होता है। उस एंजाइम की एक्टिविटी, मतलब थायराइड ग्लैंड के अंदर जो एंजाइम की एक्टिविटी है वो इम्प्रूव हो, वैसी डाइट प्लान करनी है। साथ में इंपॉर्टेंट इसमें चाहिए होता है सेलेनियम। सेलेनियम एक इंपॉर्टेंट मिनरल होता है जो थायराइड ग्लैंड की फंक्शन के लिए आवश्यक होता है, वैसा आपको डाइट देनी है कि सेलेनियम मिल जाए। अगला आयोडीन की आवश्यकता होती है, बहुत अधिक आयोडीन, मतलब आयोडीन जो आप लेते हैं वो मैक्सिमम आयोडीन थायराइड ग्लैंड के द्वारा यूज किया जाता है, और ये आयोडीन ही क्या करता है आपका T three T four form करवाता है। तो आपको आयोडीन युक्त चीज लेनी है, आयोडीन युक्त नमक उनको खाने बोलना है, ठीक है। इसके अलावा आयरन की आवश्यकता होती है, क्योंकि आयरन प्रॉपर होगा तो आपकी बॉडी में प्रॉपर ऑक्सीजन जाएगी, ऑक्सीजन जाएगी तो प्रॉपर सेल की फंक्शनिंग होगी, ये करनी है। और साथ में थायराइड के फंक्शन को डिस्टर्ब करने वाले फूड नहीं देने। गोइट्रोजन जो होते हैं, जो थायराइड ग्लैंड के डिसफंक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उन फूड को खाने से मना करना। डाइट प्लान भी करनी पड़ेगी आपको, तो उनको नहीं खाने बोलना है। और आपके सेलेनियम, आयोडीन और आयरन युक्त या आयरन को बढ़ाने वाले जो है, आयोडीन को बढ़ाने वाले जो सेलेनियम बढ़ाने वाले जो चीज़ें, उन्हें खाने बोलना है। तो प्रॉपर डाइट प्लान करनी पड़ेगी। बिना डाइट के थायराइड कभी ठीक, प्रॉपर डाइट प्लान कराइए आप। मैं डाइट प्लान करी और प्रॉपर जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, जो भी सिम्टम्स के अकॉर्डिंग आई थी वो मैंने दी, ठीक है।
और वो देने के बाद स्पेसिफिक मेरा एक किट है, इसमें फार्मूला है जो मैं यूज़ करता हूँ, वो मैंने दिया और उसके बाद अभी रिजल्ट देख पा रहे हैं, ठीक है। अभी आगे भी वो किट फॉलो करी है, ठीक है, और साथ में डाइट फॉलो करने बोला है और फिर देखते हैं नेक्स्ट का रिजल्ट आता है। तो इतना मिरेकल रिजल्ट मिल सकता है homeopathy में, इतना बड़ा केस आपके पास आ सकता है। जब यदि आपने इसमें मास्टरी कर ली तो हंड्रेड परसेंट आपके पास केस आएगा और बिलीव करके आएगा। और ये पेशेंट इसलिए बिलीव करके आ रहा है क्योंकि मैंने थायराइड केस से पहले बहुत सारे केसेस ठीक किए हैं, वहीं किसी ने नाम बताया होगा, सुना होगा, वहाँ से पेशेंट आया है। लेकिन यहाँ पर आपको मेडिसिन के साथ डाइट भी देनी पड़ेगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अकेले मेडिसिन यहाँ काम नहीं करती है, ठीक है। इसमें मैं स्पेसिफिक मेरा फार्मूला है थायराइड के लिए, वो मैं इसमें प्रिस्क्राइब करता हूँ। यदि कोई इस प्रकार के प्रॉब्लम सफ़र भी कर रहा है और वो इस प्रकार की किट भी लेना चाहता है, जो मेरा होम्योपैथिक किट है, specific hypothyroidism, specific TSH level को कम करने के लिए, वो आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन वो जो किट है वो काउंसलिंग करने के बाद, पेशेंट से बात करके उनकी काउंसलिंग करने के बाद वाकई उस पर वो अप्लाई होता ही नहीं होता है, तब वो अपन अप्लाई करते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई भी पेशेंट आ जाए और मैं उस पर वो किट दे, जब तक कि पेशेंट से हम बात ना करें और पेशेंट से बात करने लगता है कि वाकई वो उस क्राइटेरिया को फुलफिल करेगा, तब उस किट को फॉलो कर सकता है और अपने थायराइड को या टीएसएच लेवल को नॉर्मल आ सकता है। तो इस प्रकार के 150 वाले टीएसएच को 60 में अपन ने अभी पंद्रह दिन की सिर्फ 15 डेज की दवा में ये हुआ है। इन फ्यूचर जाकर और देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। इसमें पॉजिटिव होगा तो भी बताऊंगा और नेगेटिव होगा तो भी मैं आपको पूरा बताऊंगा कि भाई वाकई इसमें क्या रिजल्ट आता है, ठीक। तो इस प्रकार से आप homeopathy में इतने बड़े बड़े केसेस को देख सकते हैं और अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस को इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन सिर्फ इसके लिए आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए, तभी आप इस केस को लेने की बात करते हैं और ट्रीट करने की बात करते हैं, ठीक। तो इस प्रकार के हाइपोथायरॉयडिज्म के जो केसेस हैं और जो डिफरेंट टाइप के जो केसेस हैं, नेक्स्ट वीडियोज में मैं आपको बताते रहूँगा और आपके नॉलेज को अपडेट करता रहूँगा, ठीक।